दोस्तो रोजाना गवर्रमेंट जोब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हैंसे सब्सक्राइब कीजिए और साथी साथ बेला इकन को भी दबा ले दोस्तो एक बार फिर से माप के लिए 9 से 15 जुलाई तक की 12 बड़ी भर्तियों की अपडेट लेके आ चुके हैं जोस्तो बार फिर भर्तियों की अपडेट आ चुकी है इन भर्तियों के फोर्म भर्णा बिल्कुल मत बूलिएगा सुनैरा आउसर निकला है आठवी दस्य और बार फिर पास कैंडिडेट इन भर्तियों की लिए अपलाई कर सकते हैं जिया दोस्तो ओल ओवर इंडिया से भारत के किसी भी राजे से आप आवीधन कर सकते हो, महिला पुरुस दोनों केंडिडेट इन फॉर्म को बर सकते हैं, इस वीडियो में आपको कम्पलीट जानकारी देंगे कि किन किन बारा इभागों के अंतरकति भरतिया निकली है, किस प पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रही हमारे साथ इस वीडियो में अंतरक इस वीडियो को पूरा देखने पर आपके सभी सुआल और आउट किलियर होंगे, दोस्तो इस वीडियो में आगे बड़े उससे पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर क एक्रूट्मेंट सेल, नोर्थ सेंटर लेलवे, भारती रेलवे के इंतरगते भरती निकली है, सिटी अप्रेंटिस के लिए 1664 वैकेंसी जहां पर निकली है, बात अगर डेट की की जाए तो लास्ट एट अपलाई करने की एक अगर दो जार बाईस है, दसवी पास पलस आईटिया इसे आप इस बढ़ती के लिए अपलाई कर सकते हो, एज लिमिट 15-24 से, 100 रुपे फीस है, एसेश्टी फीमेल को जमा नहीं करनी होगी, मेरिट से चेन होगा, ओनलाइन आवीदन कर सकते हो, यूपी जोब लोकेशन है, ओल आवर इंडिया से ओनलाइन कर सकते हो, rrc.pyj.org पोटल से, उसके बाद दोस्तों जहाँ पर सेकिंड नंबर पर जोब निकली है, वो भी SSC में ही निकली है, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर, सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर की पोश्ट है, बाद अगर डेट की की जाए तो आवीदन इसके लिए 20 जुलाई से सुरू होंगे, लास्ट टेट 4 अगस्त 2022 है, 9300 से 4800 से लिए है, मास्टर डिगरी से आप एपलाई कर सकते हो, मैक्सिमम 300 सिसके आई यू सीमा है, एपलिकेशन फीज सो रुपे है, सस्टी फीमेल के लिए नहीं है, रिटन एक्जाम, परिस्नेलिटी टेस्ट एंट्यू से चेन होगा, ओनलाई आवेदन कर सकते हो, पूल इंडिया से, ssc.nac.in portal से ओनलाई कर सकते हो, उसके बाद दोस्तों जो थर्ड नंबर पर जोब निकली है, वो भी ssc.nac.info निकली है, head con stable की भरती है, 800 से धिक vacancies है, 8 जुलाई से आवेदन स्टार्ट है, लास्ट टेट उनती जुलाई दो जार बाईस है, लेवल फोर के इंतरगत से लिए है, बार्वी पास एपलाई कर सकते हैं, 18 से 27 वर सायुशीमा है, 100 रुपे फीस से ssht female के लिए नहीं है, return cbt mode, physical और computer typing test के आधार पे जेन होगा, online आप पूल इंडिया से आवेदन कर सकते हो, ssc.nic.info पोर्टल से, उसके बाद दोस्तों जो फोर्ट नंबर पर जोब निकली है, वो भी ssc में निकली है, constable driver की भरती है, 1000 से दिक vacancies है, 8 जुलाई से आवेदन सुरू है, लास्टेट रुनती जुलाई 2022 है, 2200 से 2200 से लिए बार्वी पास एपलाई कर सकते हैं, 21 से 30 सुर्श आयू सीमा है, 100 रुपे फीज से सस्टी फीमेल के लिए नहीं है, रिटन फीजिकल ड्राविंग टेस्ट के आधार पे जेन होगा, ओनलाईन आप ओल इंडिया से आवेदन कर सकते हो, ssc.nic.in portal से, उसके बाद दोस्तों जो 5 नंबर पर जोब निकली है, वो निकली है टेरिटोरियल आर्मी में, टेरिटोरियल आर्मी ओफीसर की भरती है, 30 जुलाई तक आवेदन कर सकते हो, लेवल 10 के इंतरगत से लिए ग्रेजवेट अपलाई कर सकते हैं, अठारा से 42 वर्स आयू सीमा है, 200 रुपे फीसर रिटन एक्जाम इंट्यू से चेन होगा, ओनलाईन आप पूल इंडिया से आवेदन कर सकते हो, जो इन टेरिटोरियल आर्मी डोट जोब डोट इन पोर्टल से, उसके बाद दोस्तों जो 6 नंबर पर जोब निकली है, वो निकली है डियाडियो में, साइन्टिस्ट बी की भरती है, 630 वेकेंसीज है, 29 जुलाई तक आप आवेदन कर सकते हो, लेवल 10 के अंतरगत से लिए है, बैचलर डिग्री इंजिनिरिंग और मास्टर डिग्री से आप एपलाई कर सकते हो, मैक्सिमम 28, 31, 33, 35, 38, 40 और सायू सीमा है, 100 रुपे फीज से SST PWD फीमेल के लिए नहीं है, गेट असकोर रिटन और परसनल इंट्यू से चेन होगा, ओनलाइन आप ओल इंडिया से आवीदन कर सकते हो, rac.jov.in portal से, उसके बाद दोस्तों जहां पर 7 नंबर पर जोब निकली है, वो निकली है, आइसी अप रेलवे में, अप्रेंटिस के लिए 866 वैकेंसी जै, 26 जुलाई तक आवीदन कर सकते हो, चैसे साथ जार से लिए है, दस्वी पास पलस दस्वी पलस आईटाई से आप एपलाई कर सकते हो, 15 से 24 सुवर्श आयू सीमा है, 100 रुपे फीस है, एसे एस्टी फीमेल के लिए नहीं है, मेरिट से चेन होगा, ओनलाइन आप ओल इंडिया से आवीदन कर सकते हो, pb.icf.jov.in portal से, उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर एट नमबर पर जोब निकली है, वो निकली है इंडियन नेवी में, अगनी वी एकी भरती है, अठाई सो वैकेंसी जै, पंदरा जुलाई से बाईस जुलाई तक आवीदन कर सकते हो, तीस से चालिस जार उपे से इली है, बार्यू पास अपलाई कर सकते हैं, फीज जमा नहीं करनी होगी, रिटन फिजिकल मेडिकल से चेन होगा, ओनलाइन आप ओल इंडिया से आवीदन कर सकते हो, आवीदन कर सकते हो, बैचलर डिग्री, मास्टर डिग्री, बैड से आप अपलाई कर सकते हो, मैक्सिमम 35, 40, 50 और सायू सीमा है, 2,01815 उर्पेफीस है, SST, PWD के लिए नहीं है, CBT, INTO, Personal Interactions के आधार पे चेन होगा, ओनलाइन आप ओल इंडिया से आवीदन कर सकते हो, नवदे.joe.in portal से, उसके बाद दोस्तों जो 10th नंबर पर जोब निकली है, वो निकली है, IBPS बैंक में, कलर की भरती है, 6,500 से दिकपद है, 21 जुलाई तक आवीदन कर सकते हो, 2200 से 19,300 से लिए है, एचलर डिग्री से आप अप अपलाई कर सकते हो, 20-2700 सायू सीमा है, 850 से 155 रुपे फीस है, प्री में एक्जाम से चेहन होगा, ओनलाइन आप ओल इंडिया से आवीदन कर सकते हो, IBPS.in portal से, उसके बाद दोस्तों जो 11 नंबर पर जोब निकली है, वो है सम राइफल्स में, टेक्निकल ट्रेट्समैन के लिए 1380 सीपद है, 20 जुलाई तक आवीदन कर सकते हो, 10-12 पास अपलाई कर सकते हैं, 18-23 और सायू सीमा है, 200-100 रुपे फीस है, रिटन फिजिकल से चेहन होगा, ओनलाईन आप पूल इंडिया से आवीदन कर सकते हो, असम राइफल्स डोट जोवी डोट इन पोर्टल से, उसके बाद दोस्तों जो 12 और लाश नंबर पर जोब निकली है, वो निकली है, भाबा उटोमिक रिशल सेंटर में, वाक असिस्टेंट, स्टेनोग्राफर ड्राइवर की पोश्ट है, 31 जुलाई तक आवीदन कर सकते हो, दस्वी पास एपलाई कर सकते हैं, 18-27 वर सायू सीमा है, 100 रुपे फीसे से सेस्टी फीमेल के लिए नहीं है, उबजेक्टिव टेस्ट, प्री स्टेस्ट, स्किल टेस्ट, ड्राइविंग टेस्ट, एडवांस टेस्ट के आधार पे चेन होगा, ओनलाईन आप वूल इंडिया से आवीदन कर सकते हो, recruit.bark.joe.in portal से, तो दोस्तों ये थी 9 से 15 जुलाई 2022 तक की टोप 12 भर्तियों की पूरी जानकारी, डाउनलोड कर सकते हो, और apply भी इंसे कर सकते हो, link यहीं पर provide करा दे गए हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो इसे like और share जरूर करे, साथी साथ दोस्तों अगर आपने भी तक हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम daily government jobs की ऐसी ही big update अपलोड करते हैं,